हेलो दोस्तों साथ आता सुरी कि मैं चानल दर ये लिस्टीडी कलम में दोस्तों इस वीडियो में इंपोर्टन कोशिन के साथ मैं आप सभी को आंसर भी दिखा देता हूँ तो वह भी आप लोग देख लेना जिससे की आप लोग एससरी रिइक कर सकते हूँ आराम से अधरे तो प्रीवेस थे करे कोर्शन पर कुछ और दे राखं़े हैं इसमें तो मैं दो कॉरह आप को दिखाऊँ गारा विसमें तो दो को कॉछली वारा एक्जाम में कौन कोशन है जो पूछे गए थे English Fluency में जितने भी थर समेस्टर बीए प्रोग्रम वाले बच्चे है तो पहला कोशन देखे दोस्तों पहला कोशन दोस्तों पैसिज दे रखा है तो आपको पैसिज में से करना है सारा कुछ ठीक है आपका पहला कोशन हो गया तो इसी तरह का कोश देखने को मिलेगा ठीक है और दोस्तों पहले के B में देखिये Summary लिखनी है आप सभी को write summary of the passage ठीक है? तो पैसिज में से summary आपको लिखनी है, Darts of Word में कि तो आपका पहले का कॉश्चन हो गया और यह आपका दूसरे का कॉश्चन ठीक है इसमें आपको डायलोक्स लिखने है ठीक है आपको डायलोक्स लिखने है इसमें सेकेंड कोशन में तो इस तरह के कोशन आएंगे आप सभी को ठीक है जो आप सभी का पेपर है इसी तरह के कोशन देखने को मिलेंगे आप सभी को तो आप दूसरे का complete हो गया ठीक है तो तीसरे question में देखे क्या हो लागया है right argument favoring or against the motion for the debating the topic below as per the points that follow तो आपको इसके उपर लिखना होगा ठीक है जो point दे रखे हैं इन्हें के उपर आपको लिखना होगा तो इस तरह के question आएंगे आप सभी के और इसमें previous year के कुछ और question paper दे रखे हैं वो भी आप लोग देख सकते हो ठीक है तो message करते हैं इस्टाग्राम पे पीड़ परवाइट करवा दूँआ पचास रुपे में आप ले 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 ना ठीक है पचास रुपे में आप सोई को पीड़ परवाइट करवा दूँआ तो यहां तक पढ़ लेना आप लोग अब वो चोथे का question देखिए तो चोथे कोशन में देखिए क्या वो लगया है राइट ए इनफॉर्मल लेटर टू ए फ्रेंड रिलिविंग ए हॉली डे तो आपको इसको पर लिखना होगा ठीक है लेटर लिखना है तो लेटर भी आएगा आपको लिखने को अब इस तरह का लेटर होना चाहिए आप सभी का अब पांचवा question देख लीजिए ठीक है पांचवा question देख लीजिए ठीक है तो आपको देखने को मिलेंगे बस यही पढ़ना है आप सभी को आपको भी दोस्तों बाहर से पढ़ने की जिरूर्द नहीं है जादा कुछ यह च्छटे का भी कोईड को पर पूछ लिया इसी तरह से नॉर्मल question आएंगे आप सभी को तो यह पहला question पेपर कंपलीट हो यह आप दूसरा question paper देख लो तो यह आपका दूसरा question paper ठीक है पहले question में पैसेज दे रखा है इसी तरह से दोस्तों आएंगे आप easily कर सकते हो ठीक है पैसेज में सही answer आपको define करने है इसी तरह से दोस्तों नॉर्मल से वही same question है आपके बस topic change हो जाएगा किसके उपर लिखना है ठीक है तो यह complete हो गया तक दूसरे का दूसरे का तीसरा question देख लिए दोस्तों लेटर लिखना है तीसरा question लेटर का basic समझ लो कि क्या लिखना है लेटर इसमें dialogue लिखने है चौथे में चौथे में देखे क्या वो लगया है राइट डायलोग बिट्विन टू कॉलिज गोइंग फ्रेंड्स who are discussing how to make the right carrier दो फ्रेंड जा रहे हैं कॉलिज वो राइट के बारे में लिखना है ठीक है राइट केरियर चॉइस तो डायलोग आपको लिखने हैं जैसे आपस में दो फ्रेंड्स कर रहे हैं केरियर के बारे में तो आप लोग तो यह कुछ भी बना के कर सकते हो इसमें ठीक है तो चोधा का वहां तक कंप्लीट हो गया अब यह पांच शेएगा पांच शेएगा ठीक है पांच शेएगा बी चटेगा तो यह दो कोशन पेपर कंप्लीट हो गया ठीक है नॉर्मल से कोशन है दोस्तों यह भी आप लोग खुछ से बना के कर सकते हो ठीक है आपको खुछ से ही करने होंगे यह भी तो जितने भी थर्समेस्टर वाले बच्चे हैं अगर आपको पीडियेफ चाहिए 50 रुपय में पीडियाफ प्रवाइट करवा दूँगा आप सभी को इसकी क्योंकि इसमें प्रिवेसर का कोशन पेपर और देखने को मिल जाएंगे यह तो मैंना दो कोशन पेपर करवा दूँगा तो आप लोग चैनल को जो सब्करिब कर लेना और कॉमेंट करके बता देना कौन सा नेक्स्ट सब्जेक्ट है या तो इंस्टाग्राम पर मैसेज करके बता देना आप लोग जितने भी थर्समेस्टर बीए प्रोग्रम वाले बच्चे चाहिए बीकॉम प्